जिनना मा पुरच्छा ने चंगी तपस्या करकी जा अपने मन दी इकागरता नो बदा लिया है ओ आपने सथूल सरीर नो चोले वांग जदों वी चाउन लाके वखरा कर देने दुनिया दे किसे वी कोने वेचा जिते ओ चाउन बिना किसे रोक टोग दे विचर साग देने फिर ओ जदों ओ चाउन अपनी आत्मान उस थूल सरीर विच परवेश करके पहला वांग विचर देहन जही एक कटना एक तिवती दी है जो अंगरेजी विच शवी पुस्तग थाड आई दे विच दर्ज है ओ तिवती लिखदा है कि मैं अपने सूखम सरीर तों स्थूल सरीर नो वाक करके गुफा दे विच शड़ करके मैं सारे तिवती सेर करना की थी एक आने देस सूखम तारनल मेरे सूखम अदे स्थूल सरीर दा आपसी सबंद बनेया रहा पूज चेर इस प्रकार दुनिया दा रंग देख के फिर मैं गुफा विच पई आपने स्थूल सरीर विच जाप्रवेश की था एक हूर जोगी परमहांसी यूगा नाद ने अपनी स्वै दीवनी विच लिखिया है जो अंगरेजी विच कताब शपना कीती है आटो बायोग्राफी आओ ये जोगी विच जोगी बहुत सारियां कटनावा उस कताब दे विच अपने स्थूल स्रीर नालो वक्त कर दिया लिखता है गाल सिर्फ मन नो पूरन इकागर कर दी है नामी पुरश विच जहियां हाडतां विच विचर जाना बहुत ही ममूली गाल है क्योंकि परमेसर प्राप्ती तो था ये बहुत हेट लियां वस्तावा हन मन नो इकागर कर दो वास्ते माँ पुरख कई प्रकार दे साधन दस्या कर दे हन जेवें जब्दी सहब नो पढ़ देयां जेवें मन दूसरी पौड़ी तो पढ़क जाना कीता जा करके वी पौड़ी ते पता लगा की मान नो की बानी पढ़ता प्या है पर फिर मन पहलियां पौड़ी तो पुछ पता नी लगा ते मन नो उड़ तीसरी पौड़ी ते उत्ता फिर लियो ना कि मना बारी ते मैंताईने न सनवनी तो सुनना ने केते उस तेसरी पवड़ी तो दबारा शुरू करना बार नुं पड़ते हैं ये मन फिर पड़किगा जेउस पवड़ी तु फिर उसे पवड़ी तो वॉर वार के मन नँ केर खेर कख last के लिए ओना इस तरह मान मापुर खाजे दसे तरी के अनुसार बहुत शेती मंटिक जाना करता है